हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? Welcome to the official channel Merewale Notes, जहां पे आपको मिलता है 20 से लेकर 25 साल तक का previous year question solution of GATE and ESE। तो अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को विजिट किए तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, because यहाँ पे सारे कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा। जैसे अभी हम लोग डील कर रहे हैं प्रोडक्शन Engineering को, एंड प्रोडक्शन में हम लोग जितने भी आया गया 20 से लेकर 25 साल तक का GATE एंड ESE में ईच एंड एवरी क्वेश्चन को हम लोग डिटेल वाइज यहाँ पे समझ रहे हैं। एंड अभी हम लोग का ये जो आपका लेक्चर है that is called your twenty seventh lecture, ये आपका सत्ताईसवां लेक्चर हो जाएगा। इससे पहले हम लोग का ट्वेंटी सिक्स लेक्चर आ चुका है। अगर आप नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके या फिर प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट कर सकते हैं, सारा आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अदर सब्जेक्ट का भी हम लोग सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं, सब कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड कर रहे हैं, ताकि आने वाले GATE एंड ESE में आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ले पाएँ, राइट। एंड अभी हम लोग जो चैप्टर देख रहे हैं वो हम लोग का चला Metal Casting, ये आपका सेकंड चैप्टर है प्रोडक्शन का। फर्स्ट चैप्टर था हम लोग का Engineering मटेरियल। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ये आपका 27 के बाद आएगा, आएगा आपका 28 लेक्चर, और उसके बाद हम लोग का Metal Casting जो है वो खत्म हो जाएगा। Metal Casting के बाद हम लोग ट्वेंटी नाइन्थ लेक्चर जो सो न्यू चैप्टर पढ़ेंगे, that is called your metal forming. तो इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, मेटल फॉर्मिंग पढ़ेंगे आफ्टर ट्वेंटी नाइन्थ लेक्चर, ट्वेंटी यानी कि सॉरी ट्वेंटी एथ लेक्चर, ट्वेंटी नाइन्थ से हम लोग स्टार्ट करेंगे मेटल फॉर्मिंग का, राइट। और मेरा ये क्लास आता है रेगुलर सिक्स पी एम पे, तो आप लोग ट्राई कीजिएगा, रेगुलर इसको फॉलो कीजिएगा। अगर रेगुलर इस सेशन को पूरा फॉलो कीजिएगा, मैं बता देता हूँ इसमें लगभग लगभग 180 प्लस वीडियो आएगा। तो अगर आप प्रोडक्शन पढ़े नहीं भी हैं तो यहाँ पे ये मत समझिए कि सिर्फ MCQ सॉल्यूशन कराया जाता है। यहाँ पे मैं एकदम बेसिक से लेकर एडवांस तक हर वो थ्योरी को बताते चलता हूँ। मीन्स यहाँ पे आपको MCQ सॉल्यूशन मिल ही रहा, साथ ही साथ आपको लेक्चर भी मिल रहा है, यानी कि थ्योरी हम लोग कंप्लीट यहाँ पे कराते हैं, फोटो के साथ, एनिमेशन के साथ हर वो चीज़ समझाया जाता है, फिर MCQ कराया जाता है। और न्यूमेरिकल को भी बहुत ही बेसिक से आपको एडवांस तक हर वो चीज़ बताया जाता है, चाहे फॉर्मूला का कैसे डेरिवेशन हो जाता है, यूनिट कैसे कन्वर्सन करते हैं, कैसे फॉर्मूला को लगाते हैं और कैसे एकदम ए टू जेड हम लोग बना बताते हुए चलते हैं, राइट। समझ आया कि नहीं? तो इसका आप लोग ध्यान में रखिएगा। और आप लोग को पता ही है कि GATE में जो मैक्सिमम वेटेज होता है वो प्रोडक्शन का ही मैक्सिमम वेटेज रहता है, यानी कि अगर प्रोडक्शन का तैयारी होगा तो समझ लीजिए GATE में आप आशा से, आ, मतलब ज़्यादा से नंबर आप ला सकते हो, एंड GATE क्वालिफाई सिर्फ इसी सब्जेक्ट को पढ़ के भी कर सकते हो, because इसका सबसे ज़्यादा वेटेज रहता है। चलो आज के क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पढ़िएगा, बहुत ही प्यारा पूछा गया था। ये पूछा गया आपको मैकेनिकल को 2016 में पूछा गया था, एक मार्क का सेट वन, ऑब्वियसली मैकेनिकल को ही पूछा जाएगा। चलो तो सेट वन में पूछा गया था एक मार्क का। क्वेश्चन देखो कितना इंटरेस्टिंग है। ये बोला गया था कि the part of gating system which regulate the rate of pouring of the molten metal. देखो यहाँ पे बात किसका कर रहा है कि रेट ऑफ पोरिंग का, जो हम लोग पोर करते हैं, पोर मतलब जब हम लोग डालते हैं, तो देखो यहाँ पे पोरिंग बेसिन है ना, पोरिंग बेसिन जहाँ पे हम लोग मोल्टेन मेटल को यहाँ पे डालते हैं, मोल्टेन मेटल को यहाँ से हम लोग पोर करते हैं, ठीक है। यहाँ से हम लोग मोल्टन मेटल को क्या किया जाता है, पोर किया जाता है। जब ये मोल्टन मेटल आता है स्प्रू बेसिन से, के बाद आ जाता है मेरे स्प्रू में, जो कि हो जाता है मेरा वर्टिकल, जहाँ पे मेरा प्रेशर ड्रॉप करता है, वेलोसिटी मेरा बढ़ता है, और स्प्रू ये वर्टिकल है, ठीक है, ये मेरा आता है। इसके बाद ये पहुंचता है मेरा रनर। रनर कैसा होता है, मेरा हॉरिजॉन्टल रहता है, इसलिए किया जाता है हॉरिजॉन्टल, ताकि ये जो मेरा वेलोसिटी यहाँ पे बढ़ा, इस वेलोसिटी को कंट्रोल किया जा सके, थोड़ा रिड्यूस किया जा सके, क्योंकि अगर यहाँ पे ज़्यादा वेलोसिटी से इंटर कर जाएगा तो बहुत ही हाई वेलोसिटी से जाएगा तो मेरा कास्टिंग में डिफेक्ट आ सकता है। तो इसके बाद रनर आता है, रनर के बाद यहाँ गेट के थ्रू, ये जो आप देख रहे हो ये मेरा गेट्स है, ये gate one, gate two, gate three है, इसके थ्रू मेरा मोल्ड कैविटी में इंटर करता है और मोल्ड कैविटी से मुझे मिलता है क्या, प्रोडक्ट मिलता है। राइजर का क्यों यूज़ करते हैं, राइजर यूज़ किया जाता है एज ए रिजर्वेयर की तरह। रिजर्वेयर की तरह जैसे बैंक में हम लोग पैसा का स्टोर कर रखते हैं, उसी तरह मेरा रिजर्वेयर में मोल्टन मेटल को यहाँ पे स्टोर करके रखते हैं। यहाँ पे मेरा क्या रहता है, मोल्टन मेटल रहता है। बात आता है सर इसका यूज़ कैसे करते हैं, सब बच्चा को पता है, जो बच्चा देख रहा है रेगुलर। मोल्टन मेटल इसलिए यूज़ किया जाता है कि मेरा जो मेटल होता है, जब भी मेटल को हम लोग गलाते हैं, यानी कि जब वो मोल्टन फॉर्म में आ जाता है और दब उसके बाद जब वो सॉलिडिफाई हो जाता है, जैसे यहाँ पे मोल्टन मेटल को यहाँ से डाले, फिर मोल्ड कैविटी में यहाँ पे क्या हो जाता है, ठंडा होने लगता है, कोल्ड होने लगता है। तो जैसे जैसे वो सॉलिडिफाई होने लगता है वो श्रिंक करने लगता है, यानी कि वॉल्यूम में उसका रिडक्शन आ जाता है, यानी कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट होकर थोड़ा छोटा हो जाता है। तो मान लो ये पूरा का पूरा मेरा सरफेस है, इतना मुझे कास्टिंग मटेरियल मिलना चाहिए, लेकिन होता क्या है कॉन्ट्रैक्शन के बाद मान लो ये इतना हो गया। अब ये जो आप देख रहे हैं ये जो एरिया है ये आपका क्या हो गया, खत्म हो गया। मुझे फाइनल जो प्रोडक्ट मिला वो मात्र इतना ही मिला। मैं आपको कलर करके दिखा रहा हूँ रेड कलर से, मुझे प्रोडक्ट कितना मिला, इतना मिला, ओनली मुझे ये मिला। अब यहाँ पे जो आप देख रहे हो यहाँ पे तो स्पेस खाली रह गया, इतना जो आप देख रहे हो ये वाला पूरा का पूरा जो व्हाइट कलर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये पूरा क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्ट कर गया, वॉल्यूम में रिडक्शन आ गया, क्योंकि मेटल का ये प्रॉपर्टी होता है कि वो जब सॉलिडिफाई करते हैं तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है। अब इसको भरपाई कौन करता है, कंपनसेट कौन करता है, राइजर करता है। इसके अंदर जो मोल्टन मेटल हम लोग स्टोर कर रखते हैं रिजर्वायर की तरह, ये बाद में ये मोल्टन मेटल यहाँ से आता है और इसको भर के इसको कंपनसेट करके पूरा का पूरा मुझे फाइनली प्रोडक्ट पूरा सही शेप एंड साइज का देता है जितना मुझे चाहिए। तो ये राइजर का काम हो गया। तो राइजर का भी यूज होता है क्या, आपको मेटल को क-, मतलब रेगुलेट करने में, लेकिन कौन सा मेटल को, जब मेरा सॉलिडिफाई हो जाता है उस टाइम पे ये रेगुलेट करता है मोल्टन मेटल को। लेकिन यहाँ पे बात करा पोरिंग मेटल, मोल्टन मेटल का। पोरिंग, पोरिंग मतलब जब हम लोग पोर करते हैं, जब हम लोग डालते हैं, यानी कि ये जो आप मोल्टन मेटल का बात कर रहे हैं यहाँ वाला बात कर रहा है, यानी कि जो स्प्रू में मेरा जो मोल्टन मेटल रहता है, ठीक है, ये इस मोल्टन मेटल का बात कर रहा है। तो ये मोल्टन मेटल का जब यहाँ पे मेरा रहता है स्प्रू बेसिन से डालते हैं, इसका काम क्या रहता है मेरा रनर तक पहुंचाना। और इस रनर और स्प्रू के बीच में आपको एक टर्म दिख रहा होगा, चक दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये काम करता है मेरा क्या, रेट ऑफ पोरिंग में मोल्टन मेटल, मतलब कितना टाइम में कितना मुझे रनर तक भेजना है मोल्टन मेटल, वो मेरा रेगुलेट करता है चक, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा मेरा, C will be the correct answer for this question. तो ये आप देखो सिलेंड्रिकल टाइप से हो सकता है, मेरा रेक्टेंगुलर टाइप से हो सकता है, ये भी इसका रेप्लिका ही है, एक जैसा ही। यहाँ पे देखो पोरिंग बेसिन जहाँ पे मोल्टन मेटल डालते हैं, फिर ये स्क्रू के थ्रू मेरा आता है, फिर ये चक जहाँ पे रेगुलेट करता है, फिर ये रनर के थ्रू मेरा गेट के थ्रू ये मेरा इंटर करता है कास्टिंग प्रोडक्ट में। समझ आया कि नहीं? चलो तो ये हो गया चौक इसका करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बहुत ही अच्छा एक न्यूमेरिकल आपसे पूछा गया, बहुत ही इंटरेस्टिंग, काफ़ी इजी न्यूमेरिकल है। देखो यहाँ पे सिंपल सा, जब भी आपको न्यूमेरिकल आता था कभी डरना नहीं है। मैंने जैसे बताया था कि इसमें कुछ ही न्यूमेरिकल जो है पूरा प्रोडक्शन में कुछ ही का बात किया गया और मैं बहुत अच्छी तरह से डील करता हूँ, हमेशा आप लोग को बताता हूँ। क्वेश्चन को पहले पढ़ेंगे हम लोग, जो मेरा पहला तरीका होता है। क्या बताया गया कि भाई एक सिलेंड्रिकल जॉब है, एक मेरा सिलेंड्रिकल जॉब है जिसका डायमीटर दिया गया 20 एम एम और हाइट दिया गया 10 एम एम। इसको मुझे कास्ट करना यूजिंग द मॉडुलस मेथड। मैं बताऊंगा मॉडुलस मेथड होता क्या है, ठीक है। तो मुझे मॉडुलस मेथड से एक सिलेंड्रिकल जॉब को कास्ट करना जिसका डायमीटर हाइट दिया गया है, ठीक है, of the riser design, riser design में, एंड एज्यूम करना that the bottom surface of cylindrical riser does not contribute as cooling surface. तो यहाँ पे बोल रहा कि बताओ जो मेरा राइजर यूज करेंगे जो कि मेरा सिलेंड्रिकल होगा, यानी कि यहाँ पे जॉब का भी बात कर रहा है और राइजर दोनों मेरा कैसा सिलेंड्रिकल टाइप से है, इसका ध्यान रखना। दोनों केस में हम लोग सिलेंड्रिकल का एरिया और वॉल्यूम लेंगे। तो लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा कि जो बॉटम सरफेस है राइजर वो मेरा कूलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। It means हम लोग जब भी एरिया निकालेंगे तो उस वाले एरिया को हटा देंगे, ठीक है। तो बोला if the बोला कि diameter of the riser is equal to height, यानी कि जो भी मेरा राइजर का डायमीटर होगा और राइजर का हाइट होगा वो दोनों क्या है मेरा इक्वल है, तब मुझे पता करना है कि राइजर का हाइट कितना होगा। पहले मैं कुछ चीज़ का बताता हूँ यहाँ पे जो जो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मॉडुलस मेथड होता क्या है, देखो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, मॉड्यूलस मेथड। मॉडुलस जो मेथड होता है, एक सेकंड यहाँ पे मॉडुलस मेथड, एक सेकंड ब्लैक ले लेते हैं, सिलेक्ट नहीं हुआ है, ठीक है, वन मिनट। ये बेसिकली रेशियो हो जाता है, क्या हो जाता है मेरा रेशियो हो जाता है, किसका किसका, ये रेशियो हो जाता है वॉल्यूम अपॉन एरिया का। तो ratio of volume to surface area, surface area, ठीक है, यानी आप बोल सकते हो कि मॉडुलस इज इक्वल टू हो जाता है वॉल्यूम अपॉन एरिया, यही हो जाता है मेरा मॉडुलस मेथड। यानी कि सिंपल हम लोग वॉल्यूम अपॉन एरिया लेंगे तो उसको मॉडुलस बोलेंगे। यहीं अगर हम लोग वॉल्यूम अपॉन एरिया का होल स्क्वायर लेते हैं और टाइम से, तो ये मेरा क्या निकल जाता है, आप लोग को पता है ये solidification टाइम हो जाता है। Solidification टाइम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, वॉल्यूम अपॉन एरिया का होल स्क्वायर का। तो ये टाइम यानी सॉलिडिफाई होने में कितना टाइम लेगा, लेकिन यहाँ पे बात कर रहा है क्या मॉडुलस का, तो मॉडुलस ओनली होता है वॉल्यूम अपॉन एरिया। ये चीज़ समझ गए होंगे। नाउ यहाँ पे और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर हम लोग राइजर का बात करेंगे, एंड हम लोग बात करेंगे राइजर के अलावा किसका, हम लोग बात करेंगे कास्टिंग का, जो हम लोग कास्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो याद रखना कास्टिंग का, इन दोनों का अगर मैं यहाँ पे बात करूँगा तो ऑलवेज रिमेंबर कि भाई M R is equal to होता है वन पॉइंट टू एम सी, ठीक है। अब बोलेंगे सर ये कहाँ से आया, ये एक्सपेरिमेंट करके ये प्रूव किया गया है, ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया गया है, यानी आप बोल सकते हो यहाँ पे experimentally, experiment it has been found, क्या फाउंड किया गया है कि दैट अगर हमको रनर को अच्छी तरह से वर्क करना है तो रनर का जो मॉडुलस होगा वो 1.2 इंटू कास्टिंग मॉडुलस होगा। यानी यहाँ पे ये, ये किस केस में लेते हैं, इस केस में मेरा जो राइजर होता है वो मेरा, एक सेकंड, इस केस में यहाँ पे एक सेकंड, राइजर मेरा, हाँ सही लिख रहे थे, हाँ यही लिखो ना, शॉर्ट में आप लिख लो, राइजर मेरा can be, can be work conveniently, convenient, यानी कि अगर मेरा राइजर बहुत ही अच्छी तरह से काम करवाना है तो उसके लिए जो हम लोग राइजर का मॉडुलस लेंगे वो 1.2 इस टू हो जाएगा कास्टिंग मॉडुलस। ये आप लोग वी वी आई एस को ध्यान में रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जब भी आपसे पूछेगा तो हमेशा हम लोग यही यूज़ करते हैं, राइजर, अगर राइजर का मॉडुलस देगा और कास्टिंग का मॉडुलस देगा तो ऑलवेज रखना 1.2 इंटू ये वाला चीज़ लेंगे। क्यों लेंगे, क्योंकि राइजर अगर अच्छी तरह से हमको काम करवाना है तो इस इक्वेशन को मुझे लेना पड़ेगा और ये मेरा एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया गया है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। बस ये दोनों चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए। दूसरा चीज़ मैं क्या बता रहा था, ये चीज़ समझ गए होंगे, मैं जब न्यूमेरिकल बताऊंगा, देखो यहाँ पे कुछ नया नया चीज़ आया इसलिए मैं बता देता हूँ। मॉडुलस मेथड मैंने बता दिया। अच्छा दूसरा चीज़, bottom surface of the cylinder riser does not contribute of the cooling surface. इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि मान लो एक क्यूब लेते हैं, हम आपको क्यूब से समझाते हैं, फिर इससे आप समझ जाइएगा। ये मेरा क्या क्यूब है, क्यूब का पता हर साइड मेरा इक्वल होता है, यानी कि ये भी आपका ए ए ए, ठीक है। ये मेरा क्यूब नहीं क्यूबॉइड है क्योंकि ये थ्री डी फॉर्म में है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या बात करेंगे, क्यूबॉइड है, ठीक है, ठीक है, नहीं क्यूब ही है, सॉरी सॉरी क्यूब हम लोग लेते हैं, क्यूबॉइड नहीं लेंगे, क्यूब लेंगे क्योंकि हर एरिया मेरा सेम ले रहे हैं ना, तो हम लोग क्यूबॉइड लेंगे क्योंकि मेरा क्यूब किससे बनता है, हम लोग जो स्क्वायर से बनता है, स्क्वायर है, स्क्वायर टू डी फॉर्म में रहता है और क्यूब मेरा थ्री डी फॉर्म में रहता है। उस तरह रेक्टेंगल से मेरा बन जाता है क्या, मेरा क्यूबॉइड, ठीक है। तो हम लोग यहाँ फिलहाल बात कर रहे हैं क्यूब का। तो क्यूब में आप क्या देख रहे हो कि ये मेरा हो जाता है ए ए साइड है। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे वॉल्यूम क्या हो जाता है, ए क्यूब आ जाता है और एरिया क्या हो जाता है, सिक्स ए स्क्वायर आ जाता है। ये हो जाता है मेरा वॉल्यूम इंटू एरिया। अब अगर यहाँ पे बोलेगा आपको कि इसमें हम लोग बॉटम वाला जो सरफेस रहेगा ना उसको कास्टिंग में हम लोग पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, it means यहाँ पे एरिया जब हम लोग सिक्स ए स्क्वायर ले रहे हैं, जैसे हम लोग जब भी हम लोग मुझे पता है कि solidification टाइम भी निकालेंगे तो होता है वॉल्यूम अपने एरिया का होल स्क्वायर यहाँ लेंगे। तो यहाँ पे एरिया अगर हम लोग क्यूब का बात करेंगे क्या लेंगे, यहाँ पे सिक्स ए स्क्वायर लेते हैं। लेकिन अगर बोलेगा कि एक भाग हम लोग नीचे वाला भाग कंट्रीब्यूट नहीं करता कास्टिंग में, it means यहाँ पे हम लोग सिक्स ए स्क्वायर नहीं लेंगे, अब जो लेंगे ओनली लेंगे एक भाग छोड़ देंगे, यानी लेंगे फाइव ए स्क्वायर। ये बात समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ पे हम लोग सिक्स ए स्क्वायर ना लेके हम लोग लेंगे फाइव ए स्क्वायर, क्योंकि हम लोग सिक्स फेस वन फेस नीचे वाला फेस को छोड़ दे रहे हैं, दो फिर आगे पीछे यानी कि यहाँ कितना हो गया, तीन हो गया और इधर और एक इधर, तो one two three four five यानी कि फाइव स्क्वायर, यानी कि पाँच भाग लेंगे, एक भाग को छोड़ देंगे। यही यहाँ पे बोल रहा है, यानी सिलेंडर का जो भी हम लोग एरिया लेंगे ना उसमें एक भाग को हम लोग छोड़ देंगे बॉटम वाले सरफेस को, क्योंकि वो कंट्रीब्यूशन नहीं कर रहा है। बस यही चीज़ है, बाकी और इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। अब चलो हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और फटाफट इसको बना के आगे बढ़ते हैं। तो जॉब भी मेरा सिलेंड्रिकल टाइप से था, ठीक है, तो यहाँ हम लिख दे रहे हैं जॉब जो है वो मेरा कैसा है, सिलेंड्रिकल टाइप से है। तो हम सी से कन्वर्ट बता दे रहे हैं आप लोगों को कि ये सिलेंड्रिकल टाइप सी वाई से, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले निकालेंगे कि भाई जो डायमीटर है जॉब का वो कितना दिया गया है, आपको 200 दिया गया है, 200 एम एम दिया गया डाया, एंड हाइट कितना दिया गया, 100 दिया गया है, यानी कि डायमीटर दिया गया, एक सेकंड, डायमीटर 200 और हाइट दिया गया 100, यानी कि हाइट दिया गया जॉब का 100 एम एम, ठीक है, नाइस। अब हम लोग क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू मॉडुलस हम लोग वैल्यू पुट करेंगे, और मुझे पता है कि भाई मॉडुलस ऑफ राइजर अगर अच्छी तरह से मुझे कन्वेंटली काम करना है, राइजर को करवाना है, तो मॉडुलस ऑफ राइजर जो हो जाता है one point two into modulus of casting हो जाता है, राइट, ओके। तो अब हमको क्या करना, सिंपल यहाँ पे मुझे राइजर का मॉडुलस निकालना है और कास्टिंग का मॉडुलस निकाला, वैल्यू पुट कर देना है और मुझे मिल जाएगा जो भी मुझे चाहिए। यहाँ पे हाइट निकालने बोला है तो मुझे हाइट निकल जाएगा राइजर का, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे फाइंड करेंगे वन बाई वन करके। तो हम लोग सबसे पहले निकालेंगे एम आर का वैल्यू, एम आर यानी कि मॉडुलस ऑफ राइजर, और आपको पता है कि यहाँ जो राइजर यूज हो रहा है वो भी मेरा सिलेंड्रिकल टाइप से है और जो जॉब हो रहा है वो भी मेरा सिलेंड्रिकल टाइप से है, दोनों मेरा सिलेंड्रिकल टाइप से है। तो सिलेंडर, सिलेंडर का क्या हो जाता है, मुझे पता है मॉडुलस होता है वॉल्यूम पर एरिया। तो वॉल्यूम किसका चाहिए मुझे, चाहिए राइजर का चाहिए। तो राइजर का वॉल्यूम क्या हो जाता है, pi by four into D square H. और आपको पता है कि यहाँ पे जो है diameter of the riser is equal to height, यानी कि एच इक्वल टू आर है, रेडियस जो भी रहेगा वो हाइट के इक्वल है, यानी कि यहाँ पे हो जाता pi by four into D square H. तो एच के जगह में हम लोग क्या ले सकते हैं, आर मतलब डी ले सकते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहा है, diameter of the riser, diameter is a height, dia, dia equal to height दिया गया है। ये चीज़ समझ रहे हैं आप, ये बहुत बार यूज़ होता है। वैसे मैं बहुत बार बता चुका हूँ, इसका वैल्यू डायरेक्ट आएगा आपका आएगा डी बाई सिक्स आएगा, लेकिन मैं फिर भी और एक बार बता देता हूँ कैसे आता है। तो ये आ जाता है, डिवाइड में हम लोग यहाँ पे नीचे करेंगे एरिया, एरिया क्या हो जाता है, पाई बाई टू लेते हैं इंटू डी स्क्वायर प्लस आ जाता है पाई डी एच आता है, यही आता है। और ये देखो एच है, एच को अगर हम लोग नहीं लिखेंगे तो डायरेक्ट लिख सकते हैं pi D square, pi D square, क्योंकि एच के जगह में डी ले सकते हैं, एच के जगह में डी ले सकते हैं। तो ये अब जिसको इसको अगर हम लोग करेंगे, काटा पीटी करेंगे तो डायरेक्ट मैं बता दूँ, जैसे आपको पता है कि वॉल्यूम ओपन एरिया किसी का भी निकालेंगे तो डी बाई सिक्स आ जाता है, क्यूब का निकालेंगे सबका, खाली वहाँ पे क्यूब निकालेंगे तो एरिया आ जाता है, और मेरा सिलेंड्रिकल के केस में, स्फीयर के केस में डी आ जाता है। तो ये एम आर इक्वल टू निकल जाएगा मेरा क्या, ये दिस वन। लेकिन क्या मेरे यहाँ पे डी बाई सिक्स लेंगे, नहीं लेंगे। क्यों सर? क्योंकि यहाँ पे बोला था, एज्यूम करना था that the bottom surface of the cylindrical riser, यानी कि राइजर का नीचे वाला एक पार्ट का पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, यानी यहाँ पे जो हम लोग एम आर लेंगे वो हम लोग डी बाई सिक्स नहीं लेंगे, डी बाई फाइव लेंगे, एक भाग जो है वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, इसका आप लोग ध्यान रखना। तो एम आर का वैल्यू मुझे निकल गया। अब मुझे चाहिए एम सी का वैल्यू, यानी कि कास्टिंग का मॉडुलस। तो इसके लिए भी हम लोग सिंपल क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग निकालेंगे इसका वैल्यू। तो चलो निकालते हैं, या फिर एक काम करते हैं डायरेक्ट हम लोग वैल्यू भी पुट कर सकते हैं। किसमें, मैं आपको बताता हूँ, इस वाले वैल्यू में पुट कर सकते हैं, मैं यहीं पे वैल्यू पुट करके बता रहा हूँ। एम आर, एम आर का वैल्यू कितना निकला, डी बाई फाइव निकला। तो हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे क्या, D by five is equal to one point two and M C का वैल्यू। अब एम सी का वैल्यू यानी कि कास्टिंग का, और कास्टिंग भी मेरा कैसा है, कास्ट भी यानी कि जॉब का बात कर रहा है, ठीक है, कास्ट ले लो जॉब लो, वो भी मेरा सिलेंड्रिकल टाइप से है, तो उसका भी मुझे निकालना पड़ेगा क्या, वॉल्यूम ओपन एरिया, ये किसका, जॉब का या फिर कास्ट का। तो वॉल्यूम का मुझे पता है इन दोनों की, इसका मैं वैल्यू यहाँ पे बता देता हूँ। वॉल्यूम क्या आ जाता है यहाँ पे पता है आपको, pi by four into D square into H. D मेरा कितना दिया गया है दो सौ, यानी यहाँ पे पुट करेंगे दो सौ का होल स्क्वायर इंटू एच कितना दिया, एक सौ दिया गया है, राइट। एंड अगर एरिया का बात करेंगे, एरिया क्या हो जाता है, वही टू, यहाँ पे आ जाता, सिंपल लिखेंगे पाई बाई टू आ जाता है इंटू डी स्क्वायर, तो डी स्क्वायर कितना दो सौ, तो दो सौ का whole square, pi by two into D square plus मेरा आ जाता है क्या, पाई इंटू डी एच, यानी कि डी कितना दिया दो सौ दिया गया, एच कितना दिया है आपका एक सौ दिया गया, बस सिंपल। तो ये ऊपर हो गया, ये नीचे हो गया। अब इसको सिंपल हम लोग कैलकुलेट करना है, यहाँ मुझे डी चाहिए तो इधर ले जाएंगे, यानी यहाँ क्या करेंगे डी इज इक्वल टू हो जाएगा फाइव इंटू वन पॉइंट टू, और ये टोटल का वैल्यू अगर निकालेंगे वॉल्यूम अपॉन एरिया तो यहाँ से मेरा आ जाता है ट्वेंटी फाइव, तो ये मिल जाएगा मुझे ट्वेंटी फाइव। इसको अगर करेंगे फाइव इंटू वन पॉइंट टू तो यहाँ से आ जाता सिक्स इंटू ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ से मुझे आंसर मिल जाएगा क्या, मुझे वो मिल जाएगा one hundred and fifty M M. और ये मुझे मिल गया डी इक्वल टू, और आपको पता है कि डी इक्वल टू एच बोला गया था, तो डी बोला या फिर एच बोले दोनों मेरा सेम है, तो हाइट बोला गया है तो आपको पता है कि डी इक्वल टू एच है, तो अगर डायमीटर इक्वल टू निकल गया वन फिफ्टी तो हाइट भी वन फिफ्टी, यानी कि वन फिफ्टी करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। मैं इसको बहुत अच्छी तरह से डिटेल वाइज में बताया, इसलिए थोड़ा लेंदी लगा, बट ये लेंदी उतना है नहीं, ये बहुत ही ईजी था। सिंपल आपको यहाँ पे यूज़ करना था M R equal to one point two into M C use करना था। एम आर आपको पता है कि राइजर का बात कर रहा है, वॉल्यूम अपन एरिया हो जाता है, तो सिंपली आप लोग डायरेक्ट लिखते हैं भाई कि डी बाई सिक्स आ जाएगा, सिक्स नहीं आएगा, एक मेरा बॉटम सरफेस नहीं लेंगे तो डी बाई फाइव आ जाएगा is equal to one point two, और उसका हम लोग वैल्यू निकालेंगे डायरेक्ट पाई बाई फोर निकालते और दो सौ का कर देते हम लोग होल स्क्वायर इंटू कर देते एक सौ, और नीचे भी उसी तरह हम लोग करते पाई बाई टू इंटू दो सौ का होल स्क्वायर या प्लस करते हम लोग pi into two hundred into one hundred. बस इसी यहीं से आपको डायरेक्ट आपको वैल्यू मिल जाता है। मैं आपको इसलिए बताया क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा चीज़ आपको बताना था, और यहाँ से आप लोग डी का वैल्यू डायरेक्ट निकाल सकते हो, इसको फाइव को इधर इंटू ले जाते और यहाँ से मुझे वैल्यू मिल जाता, बस सिंपल सा था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन 98 का हम लोग बात करते हैं, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखो यहाँ पे क्या बताया, बताया गया है, बोला गया है कि sprue is a sand mould has top diameter of 20 M M and height of इतना। तो मैं आपको पहले स्प्रू में बना देता हूँ एक, ठीक है। स्प्रू आपको कैसा होता है, मैं हम लोग फिगर में देखे थे ना, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखो, ये मेरा स्प्रू था, मैं इसको मिटाता हूँ एक सेकंड। ये आपका स्प्रू है, यहाँ से लेकर यहाँ तक या फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये आपका स्प्रू है, ठीक है। स्प्रू मेरा कैसा था, वर्टिकल हो जाता है और जैसे जैसे हम लोग नीचे आते हैं इसका एरिया घटते जाता है, ठीक है। तो उसी तरह हम लोग यहाँ फिगर में बनाएंगे।
इस वाले क्वेश्चन को। तो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे क्या करिए, ऊपर वाला पोर्शन रहेगा जहाँ पे हम लोग पोरिंग बेसिन रहता है, ठीक है। अब हम हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं क्या क्या दिया गया था। Sprue of sand mould has top diameter is twenty twenty M M का है, यानी कि मेरा यहाँ पे करेंगे क्या भाई कि डाया डायमीटर दिया गया किसका, टॉप का दिया गया है, ठीक है। तो ये कितना दिया, स्प्रू का बात कर रहा है, ठीक है। तो ये दिया गया मेरा ट्वेंटी एम एम, ठीक है, ये चीज़ मुझे गिवन है। आगे बढ़ते हैं, एंड दी हाइट दिया गया आपको दो सौ एम एम का मेरा हाइट है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो हाइट दिया गया यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये हाइट मुझे कितना दिया गया है, तो ये हम लोग हाइट दिखाएंगे ऑफ स्प्रू, ये दिया गया इज इक्वल टू मेरा दो सौ एम एम। एक सेकंड, हम लोग ऐसे ना करके यहाँ पे लिखते हैं एच एस इक्वल टू दो सौ M M is equal to कर सकते हैं जीरो पॉइंट टू, या फिर इसको हम लोग मीटर में नहीं कन्वर्ट करते अभी फ़िलहाल हम लोग एम एम में ही रखते, कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको कर ही सकते हो, ठीक है। ये मेरा एच एस दिया गया यहाँ से लेकर यहाँ तक। आगे क्या गया है, the velocity of the molten metal at the entry of the sprue is zero point five, यानी कि वेलोसिटी दिया गया है ड्यू टू एक्सेलरेशन के चलते। जब भी हम लोग यहाँ पे डालेंगे आपको पता है प्रेशर ड्रॉप होता है, वेलोसिटी मेरा इंक्रीज करता है, तो वो आपको दिया गया है यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे लिखेंगे हम लोग वेलोसिटी दिया गया है टॉप स्प्रू का। टॉप स्प्रू से जब मेरा टॉप स्प्रू से आता है तब यहाँ पे दिया गया है, कितना दिया गया है, ये दिया गया जीरो पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है भाई साहब, ये चीज़ मुझे दिया गया है, ओके। तो अब हम लोग यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, एक चीज़ मुझे यहाँ से निकाल सकते हैं कि सर एक चीज़ बताइए, मुझे पता है कि वेलोसिटी इक्वल टू होता है two G H, root under two G H होता है ना, अच्छा ठीक है। एंड हम लोग यहाँ पे आगे पढ़ देख लेते हैं, तो यहाँ से अगर हम लोग क्या यहाँ पे हम लोग कुछ इससे निकाल सकते हैं, तो हम लोग कर सकते हैं velocity equal to root under two G into H, और ये आपको दिया गया जीरो पॉइंट फाइव, तो इसका वैल्यू हम लोग जीरो पॉइंट फाइव यहाँ पे पुट कर सकते हैं, इंटू कर सकते हैं टू इंटू जी का वैल्यू मुझे पता है यहाँ पे देखो नाइन पॉइंट एट दिया गया, होता भी है नाइन पॉइंट एट है, नाइन पॉइंट एट इंटू निकालेंगे एच सी। ये एच, ये हाइट कौन सा है, ये हाइट ये वाला हाइट है, ये वाला हाइट है, ये आपका एच सी दिया गया है, ठीक है, और ये आपका एच एस है। और टोटल हाइट ले लो यहाँ से यहाँ तक, टोटल हाइट जो हम लोग देखेंगे ये हम लोग ले लेंगे एच टी ले लेंगे, राइट। तो यहाँ से मेरा एच, यहाँ पे एच सी हम लोग निकाल सकते हैं, तो अगर यहाँ से आप एच सी निकालोगे तो एच सी इक्वल टू आपको लगभग मिल जाएगा zero point zero one two seven metre, ठीक है। तो यहाँ से मुझे एक हाइट मिल गया, ये वाला हाइट भी मिल गया, मिल गया, ठीक है। अभी कौन सा हाइट मिला मुझे, ये हाइट मिल गया, ठीक है, एच सी इक्वल टू, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन पे देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये मुझे वेलोसिटी निकल गया था, उससे हम हाइट निकाल लिए, ऊपर वाला हाइट एज एज्यूम करना है एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ये भी हम लोग ले लिए, और यहाँ पे सारे लॉसेस को नेगलेक्ट करना, ठीक है। If the mould is well ventilated, अगर मेरा मोल्ड जो रहेगा वो वेंटिलेटेड रहेगा, वेल वेंटिलेटेड रहेगा, then the velocity, velocity of the molten metal at the bottom of the sprue, मतलब कहने का मतलब देखो यहाँ मुझे वेलोसिटी तो पता चल गया वी टी एस, यानी कि टॉप स्प्रू का जो वेलोसिटी है मुझे पता चलेगा कितना यहाँ पे है जीरो पॉइंट फाइव, जो कि आपको दिया गया मीटर पर सेकेंड, यहाँ पे आपको दिया गया, ये जो है ये वैल्यू आपको दिया गया। तो आपको बोला कि यहाँ पे मेरा वेलोसिटी कितना होगा, इसमें मुझे वेलोसिटी यानी कि बॉटम स्क्रू का वेलोसिटी मुझे फाइंड करना है। नाउ यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ मुझे बताओ कि यहाँ से आप देखो एच सी एच सी आपको पता चल गया कि दिया गया है और आपको एच एस भी पता चल गया है, तो क्या हम लोग टोटल हाइट निकाल सकते हैं? टोटल हाइट तो हम लोग बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, बोलेंगे H height, total height equal to क्या हो जाएगा, एच सी और प्लस हो जाएगा एच एस। इसको हम लोग एच सी माने थे और इसको एच एस माने थे, यहाँ से लेकर यहाँ तक एच एस एच और यहाँ से लेकर यहाँ तक एच सी। तो दिस प्लस दिस को जोड़ दे रहे हैं। तो मेरा क्या निकला था, यहाँ से निकला था, इसका वैल्यू कितना निकला था, H C equal to zero point zero, एक सेकंड इसको हम लोग वैल्यू लिखना पड़ेगा। तो ये निकला था zero point zero one two seven four and आपका जो एच एस निकला था, एच एस आपका दिया गया है ना, दो सौ दिया गया है। इसको मीटर में अगर कन्वर्ट करेंगे तो आ जाएगा zero point two zero zero, ये आएगा मेरा मीटर में, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा अच्छे से लिख देता हूँ, यहाँ पे नहीं आपको विजुलाइज हो रहा है, वन मिनट, ठीक है, मैं इसको पूरा ही इरेज कर देता हूँ। Total height is equal to H C plus H S, तो एच सी मेरा आया था zero point zero one two seven four and H S मेरा दिया गया दो सौ, उसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे जीरो पॉइंट टू जीरो जीरो, इसको हम लोग किए मीटर में कन्वर्ट तो जीरो पॉइंट टू आ गया जीरो जीरो, ठीक है, ठीक है। तो ये चीज़ मेरा हो गया क्या, एच टी इक्वल टू, इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो आपको मिल जाएगा लगभग zero point two one two seven metre. अच्छा, ये चीज़ मुझे मिल गया। तो मुझे यहाँ पे भी तो वेलोसिटी ही निकालना है बॉटम में, तो वेलोसिटी क्या आ जाएगा यहाँ पे, यानी कि इस बॉटम में मान लो यहाँ पे वी टी एस बोले तो इसको V P S, V T S मतलब वेलोसिटी टॉप स्क्रू पे और वेलोसिटी बॉटम स्क्रू पे। तब हम लोग करेंगे क्या, वेलोसिटी बॉटम स्क्रू पे, तो उसके लिए भी वही हो जाएगा टू जी एच सिंपल, यही तो होगा ना। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, तो भाई यहाँ पे निकालेंगे तो यहाँ निकल जाएगा टू इंटू यहाँ पे भी हम लोग करेंगे नाइन पॉइंट एट वन, और यहाँ पे हम लोग हाइट जो लेंगे वो हाइट क्या लेंगे, ये वाला हाइट लेंगे, टोटल हाइट लेंगे, क्योंकि जब हम लोग इसके लिए निकाले थे इसके लिए हाइट हम लोग ये वाला लिए थे, दिस वन एच सी लिए थे, क्योंकि हम लोग ऊपर वाला का निकाल रहे थे हम लोग वेलोसिटी, तो इतना ही हाइट लिए थे। अब मुझे नीचे तक लेना है ना, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हाइट लेंगे, यानी कि एच टी इक्वल टू लेंगे, और H T equal to just हम लोग निकाले ये वाला चीज़, तो इसका वैल्यू हम लोग पुट करें zero point two one two seven, तो बस यहाँ से मुझे आंसर मिल जाएगा, कितना मिल जाएगा इसको आपको कैलकुलेट करना है, तो आप आंसर मिलेगा two point zero four three metre per second, two point के लगभग, ठीक है। ये बॉटम स्क्रू का मुझे वेलोसिटी मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या आपको ऑप्शन दिया गया, नहीं दिया गया, तो यहाँ मिल जाएगा मेरा कितना, टू पॉइंट कितना मिलेगा, two point zero four three metre per second. समझ आया? काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था ये भी, इसमें भी कुछ नहीं करना था। देखो हम बस आप लोग को विजुअलाइज करना चाहते हैं, with the help of figure समझाना चाहते हैं, इसलिए हम टाइम लेते हैं, अदरवाइज इसमें कुछ भी नहीं था। अगर मैं शॉर्टकट इसको बनाऊं आप लोग को, तो सिंपल आपको करना क्या था कि मुझे पता था कि भाई टॉप स्क्रू का गया तो दिया गया था मेरा 200 हाइट दिया गया था और आपको देखो यहाँ पे हाइट दिया गया, डायमीटर दिया गया था। तो सिंपल आप करते क्या भाई कि मुझे वेलोसिटी निकालना है, वेलोसिटी आपको दिया गया था 0.5, तो 0.5 यहाँ पे दिया गया था, डायरेक्ट निकालते two G H equal to velocity equal to, ये आपका 0.5 दिया गया था एंड यहाँ पे आप डायरेक्ट पुट करते two into nine point eight one into height भी आपको दिया गया था, हाइट भी यहाँ पे पुट कर देते और यहाँ से आपको निकल जाता है एच सी इक्वल टू। तो यहाँ पे जैसे आपको हाइट पता चल गया उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, टोटल हाइट हम लोग निकालेंगे, H C plus H S कर देंगे और फिर हम लोग वेलोसिटी बॉटम का निकाल लेंगे। तो आप लोग को थोड़ा सा जब आप बन-, बनाइएगा एक बार से दो बार, देन आप लोग उसको फास्ट को समझ पाइएगा। हम अगर फास्ट बताएंगे तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा, फिर दूसरे का समझाने में मेरे समझाने में अंतर क्या रह गया। मेरा ये काम है कि आप टफ से टफ चीज़ को बहुत ही अच्छा तरह से समझाओ, तो टाइम आपको थोड़ा देना पड़ेगा, ठीक है। तो आप टाइम मुझे दीजिए, मैं भी फास्ट करा सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हर बच्चा वो समझे हर वो चीज़ को, राइट। चलो 99 में चलते हैं। During solidification of the pure molten metal the grains in the casting near to the mould wall. देखो ये थ्योरी बेसिस है। अब ये क्या हो रहा है, जब हम लोग सोलिडिफाई, solidification करते हैं, अब देखो जब हम लोग रेट ऑफ solidification निकालते हैं ना, तो उसमें क्या हो जाता है, बहुत ही रैंडम तरीका से मेरा मोल्टन मेटल फ्लो करता है, बहुत ही फास्ट। जब वो फास्ट मेरा फ्लो करता है तो उस समय क्या हो जाता है, मेरा जो ग्रेन्स है वो तो फाइन रहता है क्योंकि हाई मेरा प्रेशर देते हैं, ठीक है, वेलोसिटी मेरा ज़्यादा रहता है, टेम्परेचर भी रहता है, तो ग्रेन्स मेरा जो रहता है, ठीक है, जो मेरा ग्रेन्स रहता है वो फाइन रहता है, लेकिन वो रेंडमली मेरा मूव करता है। तो फाइन जो होगा फाइन एंड रैंडम होगा, ठीक है, बात समझ में आया कि नहीं। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, फाइन एंड रैंडमली ओरिएंटेड, ठीक है, समझ आया कि नहीं। यानी कि क्या होता है बेसिकली कि during solidification of the pure metal at the surface of the mould due to fast rate of solidification random oriented fine grains are produce. यानी कि क्या हो जाता है कि फास्ट मेरा solidification रेट के चलते मेरा जो ग्रेन्स रहता है वो फाइन तो मिलता है बट वो रैंडमली ओरिएंटेड रहता है, तो इसका बी हो जाएगा। चलो मूव करते हैं आपका लास्ट क्वेश्चन आज का 100। इसमें ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है। देखो ये 2018 मतलब पूछा गया था, यानी कि ये आपका लेटेस्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग डील करते हैं, देन हम लोग का हो जाएगा यहाँ पे ख़त्म। देखो क्वेश्चन को पहले पढ़ो, बोल रखा है कि for a sand casting of steel, rectangular का बात किया गया ना, आपको पता है कि रेक्टेंगुलर से क्या बनेगा सर। अगर मेरा रेक्टेंगुलर रहता है तो जब इसको रेक्टेंगुलर को थ्री डी फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो मेरा बनता क्या है, क्यूबॉइड बनता है, ठीक है। और मेरा क्यू ये रेक्टेंगल से बना और मेरा क्या बनता है आपका जो स्क्वायर से बनता है मेरा क्यूब। तो ठीक है, हम लोग यहाँ पे क्यूब क्यूबॉइड का बेसिकली बात कर रहा है, क्योंकि कास्टिंग करेंगे तो मेरा जो है टू डी फॉर्म में तो रहेगा नहीं, मेरा थ्री डी फॉर्म में बनेगा पूरा, लेंथ हाइट ब्रेथ सब कुछ दिखेगा। और देखो यहाँ पे बोला गया है the sand casting of steel rectangular plate with dimension 80, 120 और 20, यानी क्या बात कर, एल बी एच का बात कर रहे हैं, यानी वॉल्यूम का बात कर रहा है। यानी आप डायरेक्ट यहाँ लिख सकते हो कि भाई कास्टिंग जो साइज दिया गया है वो कितना साइज दिया गया है, एक सेकंड, कास्टिंग साइज दिया गया है मेरा 80 इंटू एक सौ बीस इंटू बीस एम एम है, तो एम एम का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। एंड बोला यह सिलेंड्रिकल राइजर, अब देखो राइजर जो यूज हो रहा है कैसा मेरा है, सिलेंड्रिकल टाइप से है। तो अब देखना कास्टिंग कैसा मेरा था, ये मेरा हो रहा है मेरा क्यूबॉइड टाइप से, ठीक है, ये ध्यान रखना क्योंकि हम लोग वॉल्यूम अपन एरिया इसका लेंगे ना, इसीलिए ध्यान रखना। और राइजर कैसा यूज हो रहा है मेरा, सिलेंड्रिकल टाइप से। तो यहाँ पर cylindrical riser is to be designed, the height of the riser is equal to diameter. वही सेम चीज़ हमेशा हम लोग यूज़ करते हैं। यहाँ क्या किया गया है, जो मेरा राइजर लिया गया है, राइजर राइजर लिया गया, इसमें हम लोग जो हाइट है, ठीक है, यानी कि हम लोग लेंगे height of riser is equal to क्या है उसका, the height of the riser is equal to diameter, यानी कि डायमीटर ऑफ राइजर। एक सेकंड, यहाँ पे एच आर लिखना था, राइजर का डायमीटर ऑफ राइजर, ये मेरा इक्वल है। और राइजर कैसा है, ये आप लोग का सिलेंड्रिकल टाइप से है, ड्रिकल, ठीक है, राइजर मेरा सिलेंड्रिकल टाइप से है, ठीक है भाई साहब। आगे देखते हैं क्या बोल रखा है, the total solidification time for the casting in two metal. Casting को जब हम लोग सॉलिडिफाई कर रहे हैं ना तो वो दो मिनट ले रहा है, यानी कास्टिंग का बात कर रहे हैं, यानी कि टी एस हम लोग कर देते हैं, ये मेरा दो मिनट का टाइम में मेरा कास्ट हो जा रहा है मेटल। और एंड आपको पता है, देखो यहाँ पर according to in Chvorinov's rule for the Chvorinov's rule क्या हो जाता है, वॉल्यूम अपॉन एरिया, यही जो आपका solidification टाइम हो जाता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वॉल्यूम अपॉन एरिया का होल स्क्वायर का। और ये जो हम लोग यहाँ पे टू लेते हैं, मैंने बताया था कि ये बेसिकली एक एक्सपोनेंट होता है जो कास्टिंग में हमेशा हम लोग दो लेते हैं। तो देखो यहाँ पे वही चीज़ बताया गया है कि भाई जो कोब्रिनोव्स रूल हो जाता है या फिर लो हो जाता है, for the estimation for the total solidification time the exponent is taken as two. तो ये कुछ बोला नहीं गया स्टेटमेंट, मुझे पहले से ही पता, फॉर्मूला को बात कर रहा है। तो यहाँ पर the for the solidification time of three minute in the riser. अब देखो राइजर का भी टाइम दिया गया है, राइजर कितना दे रहा है solidification टाइम, ये ले रहा है मेरा तीन मिनट ले रहा है। तो डायमीटर ऑफ द राइजर कितना होगा ये आपसे पूछा गया, टू डेसिमल तक लेना है। क्या बोला इस क्वेश्चन में, देखो एक सिंपल बोल दिया कि मेरा कास्टिंग साइज दिया गया कि ये मेरा वॉल्यूम है, ये बेसिकली आपको क्या दिया, वॉल्यूम दिया गया, कास्टिंग का वॉल्यूम आपको दिया गया है और बोला कि जब इस कास्टिंग को हम लोग सॉलिडिफाई कर रहे हैं तो दो मिनट में हो जा रहा है। उसी तरह एक राइजर है, राइजर को जब हम लोग सॉलिडिफाई कर रहे हैं तो तीन मिनट में हो जा रहा है। तो बताओ कि मेरा राइजर का डायमीटर कितना होगा, बस यही आपसे पूछा गया। तो चलो हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। सबसे पहले हम लोग जानते हैं solidification time is equal to क्या हो जाता है भाई, हो जाता है मेरा क्यू यानी solidification factor divide by volume upon area का होल स्क्वायर। किसका हम लोग लेंगे, चलो सबसे पहले हम लोग कास्टिंग का बात करते हैं। किसका बात करें, कास्टिंग। और आपको पता है, मैंने बताया था कास्टिंग कैसा है, क्यूबॉइड टाइप से है। तो मुझे यहाँ पे वॉल्यूम अपॉन एरिया क्यूबॉइड का चाहिए। तो क्यूबॉइड का अगर हम लोग बात करेंगे वॉल्यूम क्या हो जाता है, तो वो हो जाता है एल बी एच आ जाता है। एंड अगर बात करेंगे एरिया का तो क्या हो जाता है, two into L B plus आ जाता है मेरा बी एच और प्लस आ जाता है एच एल, यही था ना, ठीक है। तो हम लोग बस यहाँ पे वैल्यू पुट करते जाओ, तो यहाँ पे T C is equal to मेरा क्यूबॉइड है, क्यू रख लेंगे। वॉल्यूम का बात करेंगे तो वॉल्यूम देखो यहाँ पे दिया गया था ना अस्सी, एक सौ बीस और बीस, तो इसको हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे, उसमें क्या है, तो यहाँ पुट कर देंगे एस सी इंटू एक सौ बीस इंटू बीस। एंड फिर से यहाँ पे देखो एल बी लिया गया है, यानी कि ये क्या है मेरा एल है, ये मेरा बी है और ये मेरा एच है। तो अस्सी एक सौ बीस आ जाएगा पहले, यानी कि टू इंटू अस्सी इंटू एक सौ बीस प्लस करेंगे एक सौ बीस इंटू बीस और प्लस करेंगे बीस इंटू अस्सी। देखो बिना देखे कैसे पता चल गया, सबसे पहले लिए ये और ये, फिर लिए ये और ये और बाद में ये और ये, ठीक है। चलो यहाँ से मुझे मिल गया। एंड इसका हम लोग को टोटल का क्या करना पड़ेगा, इस टोटल का करना पड़ेगा मुझे होल स्क्वायर, ठीक है, ये मुझे करना पड़ेगा इसका होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसको कैलकुलेट करेंगे तो मुझे फाइनली, और देखो और एक चीज़, यहाँ solidification टाइम भी मुझे दिया गया था ना, दो मिनट दिया गया था, इसको भी रिपोर्ट करेंगे तो टू इक्वल टू आ जाएगा क्यू इंटू, इसको सोल्यूशन करेंगे। एंड अगर दो को डायरेक्ट इधर मैं डायरेक्ट आप लोग को बता ही देता हूँ कि यहाँ पे टू वैल्यू जो डायरेक्ट हमको जो क्यू मिलेगा वो zero point zero four zero मिलेगा, क्योंकि इतना टाइम नहीं है, लेंदी हो रहा है, ये चीज़ आप लोग समझ ही रहे होंगे, ठीक है। एम एम स्क्वायर मिनट में आ जाएगा, ठीक है, मिनट में एम एम में। यहाँ पे वैल्यू हम लोग टू पुट किए और सबको इधर ले आए, तो यहाँ से मुझे क्यू मिल गया। क्यू किसका मिला, क्यू में solidification फैक्टर है तो इसका कोई यूनिट तो है नहीं, चलो ठीक है, यहाँ से क्यू मिल गया। अब हम लोग बात करते हैं राइजर का, ठीक है, राइजर का solidification ऑफ राइजर। यहाँ भी हम लोग बात करेंगे Q into volume upon area का होल स्क्वायर का, जिस तरह यहाँ पे हम लोग बात किए थे इसका, ठीक है, सेम इस तरह ये कास्टिंग का था, ये मेरा राइजर था। अब राइजर जो है ये मेरा राइजर है, ऐसे लिख दिए राइजर। राइजर कैसा है भाई, तो सर आपने कहा था राइजर मेरा सिलेंड्रिकल टाइप से था, तो हम लोग सिलेंडर का वॉल्यूम अपॉन एरिया लेंगे, इजंट it. तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे अब उसका, तो यहाँ हम लोग लेंगे क्यू। अब देखो यहाँ पे मुझे टी आर यानी कि टाइम ये पता है मुझे, solidification टाइम राइजर का कितना था, तीन मिनट था, तो हम लोग यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तीन, और यहाँ पे पुट करेंगे क्यू, क्यू का जस्ट हम लोग निकालें कितना नहीं zero point zero four zero, ठीक है। और यहाँ पे वॉल्यूम अपॉन एरिया यहाँ पे हम लोग लाना है, तो यहाँ पे मुझे पता है कि जब भी हम लोग वॉल्यूम अपॉन एरिया निकालते हैं सिलेंडर का तो डी बाई सिक्स आता है, ये बताने की बात नहीं है, बहुत बार मैं बता चुका हूँ। तो यहाँ हम लोग डायरेक्ट बोल सकते हैं कि भी ये आएगा डी बाई सिक्स आएगा, इजंट it. ये मुझे आएगा कि नहीं आएगा, आएगा ही, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे डी बाई सिक्स करेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस वाले वैल्यू को इधर ले जाएंगे, यहाँ पे डी बाई सिक्स डायरेक्ट निकालेंगे। तो अगर डी बाई सिक्स आप निकाल रहे हो, इसको इंटू करके ये रूट चढ़ जाएगा, तो आपको यहाँ से वैल्यू जो मिलेगा वो मुझे क्या मिल जाएगा, मिल जाएगा एट पॉइंट सिक्स फोर, ये आपको मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, एट पॉइंट सिक्स मोर मिल जाएगा। और यहाँ से डी भी आप निकाल सकते हो, तो यहाँ से आप जब आप डी निकालोगे तो निकल जाएगा मेरा लगभग fifty one point eighty four M M. और आपको ये पहले मैंने बताया था कि एच इक्वल टू डी लेना है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कहीं बताया गया था कि भाई आ, एक सेकेंड देखो, riser is equal to diameter, the height of the riser is equal to diameter, H equal to D. तो जो मेरा डी है वही मेरा एच है, तो एच बात करो या फिर डी बात करो, ये भी मेरा फाइव पॉइंट एट फोर ही एम एम आएगा राइजर का, क्योंकि यहाँ पे राइजर का बात यहाँ पे चल रहा था और राइजर का ही आपसे पूछा गया था। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे fifty one point eight four, यानी टू डेसिमल तक का बताया गया है, इसी में टू डेसिमल तक आपको बताया। तो ये हो गया करेक्ट आंसर, राइट। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग आपका चल रहा था लास्ट लास्ट पार्ट में ये आपका। इसके बाद जो हम लोग नेक्स्ट पार्ट आएगा ट्वेंटी एट आएगा, वो हम लोग का लास्ट हो जाएगा, इसके बाद खत्म हो जाएगा मेरा Metal Casting। इसलिए लास्ट में हम लोग न्यूमेरिकल को डील कर रहे हैं ताकि बच्चा जो है किसी भी तरह का न्यूमेरिकल को बना पाए, हर वो तरह का डिफरेंट डिफरेंट तरह का न्यूमेरिकल। आज हम लोग देखें कुछ नया टाइप का न्यूमेरिकल, और ये काफ़ी इजी है, बस आप एक से दो बार देखिएगा तो आपको इजी लगेगा। I hope so ये जो मेहनत किया जा रहा है वो काफ़ी हेल्पफुल आप लोग के लिए लग रहा है, तो आप प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड मैं बहुत थक गया हूँ, ठीक है, बट कोई बात नहीं, आप लोग के लिए इतना करना बनता है। आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कैसा आपको पार्ट लगा, कोई पार्ट में अगर डाउट है तो वो मुझे बताइएगा। टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड क्योंकि यहाँ पे आपको 20 से लेकर 25 साल तक सारे हम लोग लाएंगे। यहाँ पे मैं सिर्फ प्रोडक्शन पे आपको 180 वीडियो देने वाला हूँ। इसके अलावा जितने सब्जेक्ट है सभी का आपको वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट में मैं आपको दूंगा। लगभग इसमें लगभग आपको समझ लो 500 से लेकर 600 तक वीडियो जा सकता है और ऑलमोस्ट आपका ऑल फ्री होगा। बट आप लोग का प्यार चाहिए, आप लोग का सपोर्ट चाहिए। आप लोग अगर अच्छी तरह से लाइक करते हो, कमेंट करते हो तो उससे क्या हो जाता है, मोटिवेशन मिलता है हम लोग को, तो आप लोग के लिए हमेशा प्रोवाइड करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all.